हेलो एविर्वान वेल्कम बेक्टु रिवाइस्टोडी आजी आमें डिस्केशन करिवा क्लास एट इंगलीश रो लेस्ट शिक्त फलो अब लेस्ट जग्दिश चंद्र बोस तो जग्दिश चंद्र बोस होचन जने इंडियान साइन्टिस्ट तो तांक विशर पढ़िवा पूर्वूरो आमें पधितीलू यारो मेल लेसनरे तीनी जन साइन्टिस्ट को तांक वरो गभया गभया विशर पढ़िवा एब़यु तो चालान तो पतना स्टोरित कु श्राड कोरिवा धेन जानी पढ़िवा जग्दिश चंद्र बोस किये तांक वरो गभया गभया ना प्रोमेनियेट साइन्टिस्ट अब दा वाल्ड फू प्रूब बाई एक्स्पेरिमेंटेशन द्याट बोथ एनिमल्स आड प्लांट्स स्यार मोच इन कमन तो जग्दिश्चंद्र वोष्ट इले प्रूथिवीरो सुनावधन्य बईग्यानिको मानंक मध्यरू अन्यत मजिए परिख्योन माध्यमरे प्रमान करी देखाई चन्तिजे उभयो प्राणी और उद्विद मध्यरे अन्यको कथा बाई घटनारे सामज़स्यो देखा जाए तो शे परिख्या करी देखिले चे उद्विद माने मध्यरू उत्ताप थन्डा आलोको सब्दो एबं अर्ण्यान्य प्रत्तिकरिया सुष्टिकरी पधार्तकु अनुभवप करी धान्ती ही मेड एन इंस्टुमेट कोल क्रेशकोग्राफ फर दा परपोज से एही उद्देशरे क्रेशकोग्राफ नामको एको जंत्र उद्वावन करी थिले ही रोट तु भेरी फेमोस बूक रेस्पन इन दा लेभिंग आन ननलीभिंग 1902 आन दा नर्स मेकानिजम आप प्लांट्स 1926 तो शे ए संपर करे दुईती प्रसिद्ध पुस्तक लेखी चांती जथा रेस्पन इन लिभिंग आन ननलीभिंग बाज जयबो एबं ओजयबो मानंक मदर प्रक्रिया शेटाला 1902 मश्यार से लेख थिले ता पर सेकन लेख थिले दा नर्स मेकानिजम आप प्लांट्स 1926 ता प्रशे कन लेख थिले सेकेंड रे उद्विद मनंक्रस नायरो जन्त्रीक प्रक्रिया शैटाहला 1926 मसियार से लेखी थिले तो बर्तमान सेकेंड परागरावकु पडिवा कन अची हिवाच बन अन 30 नभेंबर 1858 एट मायमेन सिंग नाउ इन बांगलादेस तो जग्दी संद्र बस 858 एट मायमेन सिंग नाउ जन्मग्रहन करते ले जोटाकी बर्तमान बांगलादेस रे अभस्तितो तो तांकर प्राथमीको शिख्या अंचडिको भासा भित्तिको जोटा ये भान्नेकुलार बिद्धालारे सिख्या लावब कर थिले ता परसे निज्य मात्रु भासा बंगलारे पडिशारिया पोरे इंग्राजी भासारे पडिथिले काहिं किना एको भिद्धेसी भासा पडिःः फुरुबरो निज्य मात्रु भासारे पडिःः पाइन तांको पिता चाही थिले बोस आते अने Cambridge after storing physics at कलकता इन्वर्सिटी तो बोस कलिकता बिशोबिद्धाडरे फिजिक्स भाँ पधातो बिज्यान पडिशारिया पोरे Cambridge बिशोबिद्धाडरे को पडियाको गले ही रिट्टन टू इंडिया इन एटीन एटीन एटीफोर आप्तार कंप्रिटिंग बिश्य दिग्री प्रम केम्प्रिज इन्वर्सिटी से Cambridge विशोबिद्धाडरे बिश्य दिग्री रे कंप्लिट कलापरे से 384 मसियारे इंडियाको पूनितरे से फेरीया शिले ही डाइड इन्दा यार नाइंटीन थाटी सेवेन शेही मोहान बईगानिक उणिस्ट संच्रीस मसियारे मृत्तिवरण कले तो बत्त मांदार कॉंफरेंशन कुछेन आंसर कुछेन आंसर कुछेन नमबर वान अची हुई जग्दिश्चंदर बोस तो जग्दिश्चंदर बोस किये तो तारो आंसर ची जग्दिश्चंदर बोस is one of the famous scientist of the world तो जग्दिश्चंदर बोस उचंती दुनियार जमने अन्यतमा प्रसिद्ध साइन्टिस्ट बा विग्यानि नेक्स्ट ची कुछेन नमबर टू हुँ श्यार मच इन कमन तो साधरान रे कियो अधिक अंसिदार बाश्यार करनती तो आंसर बोतार दा एनिमर्स और प्लांट्स श्यार मच इन कमन तो पोसुएब उद्वित गडिक बहु परिमान रे असंपुन्न अंसिदार करनती तो नेक्स्ट देखिवा तिन नमबर कुछेन कुछेन कुण ची हाउ आर प्लांट्स लाइक एनिमर्स तो उद्वित गडिक पोसु मानंक परी किपपरी तो तार आंसर अची प्लांट्स लाइक एनिमर्स आर सेंसिटिव टु हीट कोल्ड लाइट नोज आर भेरियस अधर स्टीमूली सो प्लांट्स आल लाइक एनिमर्स तो पोसु परी उद्वित गरम थंडा हालुका एबं अन्यान्य बाइह प्रती संब्य दन सेड़ त्यन उद्वित उडिक पोसु परी नेक्स्ट चान नमर्स कुषेन ओची What is Cresco Grab Use 4? तो Cresco Grab कोण पाइँ ब्यवववत हुए? आंसर ओची Cresco Grab इजन इंस्टुमेट उज टेस्ट, सेंसिटिविटी अप्लांट्स, टु हीट, कॉल्ड, लाइट, नोज आर थिंग्स तो Cresco Grab हुच एक जन्त्र, जहां उत्ताप, थन्डा, आलक, सब्दो, एई सबु पाइँ उद्वित अगुडिकर संब्यद्ध न शिलता, पाइँ ब्यवववत हुए तो next देखिया पांचे नमर कुशें, कणाची, name दा books यगदिश्चंद्र बस रट, तो यगदिश्चंद्र बस पुस्तो गुडिकर नाम लेखो तो तार आंसर कणाची यगदिश्चंद्र बस रट, टू बुक्स, दे आर, फास्ट कणाची, response in the living and non living सेकेंड रोची दा नर्फ्स मेकानेजम अफ प्लांट्स तो जग्दिस चंद्र बोस दुईती पुष्टक लेखीतिले सेगुडिक हुँची रेस्पन्स इन्दा लिभिंग और ननलिभिंग जीवन तो एबं अनजीवन अरे प्रत्तिक रिया सेकेंड कनोची दा नर्फ्स मेकानेजम अफ प्लांट्स तो सेकेंड आ हुची उद्विद्र स्नायू जांत्री कता तो बोतमान छो नमबर कुछें देखिवा कनोची what are these books about तो एही पुस्तोगुडे विशरे कन तो तारो आंसरोची these books are about a study on biotic and abiotic bodies and their sensitivity to heat, cold, light, noise and various other external stimuli he also wrote on nerves mechanism of plants तो एही पुस्तोगुडिक बायोटिक एबंग एब बायोटिक शरीर उपर एक अध्धयन एबंग उत्त्राप थन्डा आलक सब्दो एबंग अन्यान्य बायो उत्छा फ्रती संब्यदन सिरता विशरे शे उद्विदा गोडिक रो स्नायू प्रणाणी उपरमध्य लेखी थिले तो नेक्स्ट बतान सात्त नमबर कुचेन कणाची where was he born when तो शे केमठर जन्मगर हन करतीले एबं केबे तो तारो आंसरोची he was born at my man sing now in Bangladesh on 30 November 1858 तो शे माई मेन सिंग रे जन्मगर हन करतीले जोटा गोटमर बांगलाद स्रवबस्त केबे तीरीस नमब्य वर अठ्था अठावन मचे रे जन्मगर हन करतीले ता पर अच्छी आठ नमबर कुचेन where did he have his primary education why तांकरो प्राथमीको शिख्या केण उठारे थिला एबं काहीं की तो तारो आंसर कुणोची he had his primary education फ्रोमे भान्नेकलर स्कूल it was because his father wanted boss to learn his mother tongue Bengali first before studying English तो तांकरो प्राथमीको शिख्या एक भान्नेकलर स्कूल रू आरंभ होईतला यहारा कारण थिला जे तांकरो पिता बोस इंग्राजी अधन करिया पुर्वरु तांकर मात्रु भासा बेंगली रे शिख्याईवको शे चाहूं थिले तो बर्तमान देखिवा नमबर कुचेन कनोचे what did his story at Kolkata University तो शे कली कता विश्वविदालेर कन अधन करतीले तो तारो आंसर अची History, Physics, Kolkata University तो शे कली कता विश्वविदालेर पधार्तमिक्यान अधन करीतीले नेक्स्ट तसनोबर कुचेन होची where did he get his BSc degree from तो शे तांकर BSc degree क्योंठू पाईले वा कोड़ी अधन करतीले तो तारो आंसर अची he got his BSc degree from the Cambridge University तो शे तांकर BSc degree कु Cambridge University रे हैसलो करतीले वा पाई थिले तो बर्तमान देखिवा एकरान अबर कुच्चेन कनोची when did he die तो शे केव्या मुझ्ट्यूबरण करतीले तो तारो आंसर अची he died in the Europe 1937 शे 1931 बस्यारे मुझ्ट्यूबरण करी थिले तो बतमान दारो स्टोरीटी अल्रेडी सोरीएची एबंग तारो कॉंप्रेहांसन कुच्चिन आंसो डिस्टोसन मद्यां सोरीएची तो नेक्स्ट बुडिया में तारो पोस्ट ट्रेडिंग आनिवा तो एई बुडियोटी आपनोंको भल लागी थिले निया तीकोटे लाइक करीवे शेयर करीवे और सब्सक्राइब करीयाको जम्मा भुलिवेनी ठेंक्यू